हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आप सबों का Ncert tutorial में स्वागत है। आज हम लोग class 8 का चैप्टर नंबर 12 शुरू करने जा रहे हैं, घर्षण। ये जो चैप्टर है ना, इस चैप्टर में हम लोग घर्षण का परिभाषा समझेंगे, साथ ही साथ घर्षण से हम लोगों के दैनिक जीवन में क्या लाभ है और घर्षण से क्या हानि होता है हम लोगों के जीवन में, साथ ही साथ घर्षण के कितने प्रकार होते हैं, इस संबंध में भी हम लोग इस चैप्टर में जानकारी प्राप्त करेंगे। अब चलिए हम लोग बोर्ड पे चलते हैं और एक एक लाइन जैसा कि Ncert बुक हम लोग पढ़ते हैं ठीक उसी तरह से पढ़ना शुरू करेंगे। आपने ट्रैफिक सिग्नल पर कार अथवा ट्रक चालक को अपने वाहन को मंद करते देखा होगा। आप लोग जब ट्रैफिक पे रहते हैं ना, या आप लोग जब साइकिल चलाते हैं तो देखते हैं जब कोई गाड़ी होता है तो गाड़ी को क्या करते हैं हम लोग, ब्रेक लगा करके धीमा करते हैं। ठीक इसी तरह से हम लोग साइकिल को भी ब्रेक लगा करके क्या करते हैं, धीमा करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि ब्रेक लगाने पर वाहन मंद क्यों हो जाता है? अब आप लोगों के मन में मेरे प्यारे बच्चों यह विचार आता होगा कि सर जब हम लोग ब्रेक लगाते हैं तो कोई गाड़ी धीमी कैसे हो जाती है, साइकिल धीमा कैसे हो जाता है? तो इसका सीधा सा जवाब है कि वह धीमा हो जाता है एक बल के कारण। जो संपर्क बल है ब्रेक के बीच में और साइकिल के टायर के बीच में, वो जो लगता है उसके कारण वह धीमा हो जाता है और उस बल का नाम है gharshan bal. और आज यह जो चैप्टर है पूरी तरह से उसी बल के बारे में, gharshan bal के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। अब समझते हैं सबसे पहले कि gharshan bal क्या होता है। gharshan bal वह बल है जो किन्हीं दो पृष्ठों के बीच में संपर्क के कारण जो गति होता है उसका विरोध करता है, उसे हम लोग gharshan bal कहते हैं। तो उसी बल के संबंध में अभी हम लोग क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे मेरे प्यारे बच्चों। चलो आगे देखते हैं क्या लिखा गया है। केवल वाहन ही नहीं, कोई भी वस्तु जो किसी अन्य वस्तु के पृष्ठ पर गति कर रही होती है उस स्थिति में भी मंद हो जाती है। ठीक है, अगर मान लो हम लोग एक बॉल, बॉल को ऐसे लुढ़का करके छोड़ दें तो कुछ देर चलने के बाद वो कैसा हो जाता है, रुक जाता है। इसी तरह से किसी भी वस्तु को जब हम लोग गतिशील करते हैं तो कुछ समय गति में रहने के बाद वह स्वतः रुक जाता है, अंततः वह रुक जाती है। क्या आपने फर्श पर लुढ़कती गेंद को कुछ समय पश्चात रुकते देखा है? केले के छिलके पर कदम रखते ही हम क्यों फिसल जाते हैं? अब देखो यहाँ पे एक और प्रश्न पूछा गया है कि आखिर जब हम लोग केले के छिलके पे पैर रखते हैं तो हम लोग फिसल क्यों जाते हैं? क्योंकि केले के छिलके पे जब हम लोग पैर रखते हैं तो केले के छिलके और जमीन के सतह के बीच gharshan bal कम हो जाता है और gharshan bal कम होने के कारण वह तेजी से क्या होता है, उसमें गति होती है हम लोगों के बॉडी में, जिसके चलते हम लोग गिर जाते हैं। किसी चिकने तथा गीले फर्श पर चलना क्यों कठिन होता है? क्योंकि वहां पे हमारे पैर और जो जमीन है उसके बीच का gharshan bal कैसा हो जाता है, कम हो जाता है, जिसके चलते हम लोग उस पर आसानी से नहीं चल पाते। देखिए यहाँ एक बच्चे का फोटो दिखाया गया है जिसमें यह जो बच्चा है जैसे ही इसका केले के छिलके पे पैर पड़ता है तो इसके और जमीन के सतह के बीच का जो gharshan bal है वह कम हो जाता है, इससे इसकी गति तीव्र हो जाती है और यह अपना क्या बैलेंस नहीं बना पाता और जमीन पे गिर जाता है। क्लियर है यहाँ तक प्यारे बच्चों? चलो आगे देखो, आगे तुम लोगों को क्या समझाया गया है इस चैप्टर में।
एक मिनट, थोड़ा सा खुलने में दिक्कत कर रहा है, थोड़ा सा एक मिनट में एडजस्ट कर लेता हूं। अब आप लोगों को अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। चलो देखो gharshan bal, अब यहाँ पे हेडिंग शुरू होता है, इसमें है क्रियाकलाप 12.1। अब इसके बारे में पढ़ेंगे। मेज पर रखी किसी पुस्तक चित्र 12.2 ए को धीरे से धकेलिए, आप यह देखेंगे कि कुछ दूरी चलकर वह रुक जाती है। इसी क्रियाकलाप को विपरीत दिशा में बल लगाकर दोहराइए। देखो यहाँ पे क्या है, मेज देख रहे हैं ना आप, मेज पे एक पुस्तक रखी हुई है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि मेज को आपको क्या करना है, धीरे से पहले धकेलना है। तो मेज कुछ दूर तक, मेज पर कुछ दूर तक वह जो है किताब चलेगी और उसके बाद वो किताब रुक जाएगी। और जब उल्टे दिशा से भी हम लोग उसी काम को करते हैं, किताब को जब धक्का देते हैं तो कुछ दूर तक चलती है और रुक जाती है। ऐसा आखिर क्यों हो रहा है? तो ऐसा gharshan bal के कारण हो रहा है। क्या हम यह कह सकते हैं कि पुस्तक की गति का विरोध करने के लिए उस पर कोई बल लगना चाहिए? हाँ, जो पुस्तक की गति है उसका एक बल विरोध कर रहा है और उस बल का नाम है gharshan bal. यहीं पे मैं सबसे शुरुआत में ही एक बात आप लोगों को क्लियर कर देना चाहता हूं कि जब किसी वस्तु, मान लीजिए यहाँ पे पुस्तक बना हुआ है, ये पुस्तक है, अब इस पुस्तक की गति है इधर, किस साइड है भाई? इस साइड है, इधर इधर साइड। तो देखिए जो gharshan bal लगेगा ना, इसके विपरीत दिशा में लगेगा। किधर लगेगा? विपरीत दिशा में gharshan bal कार्य करेगा। तो ये gharshan bal किधर कार्य कर रहा है? gharshan bal कार्य कर रहा है इधर, ठीक है, विपरीत दिशा में। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? तो इस बात को हमेशा आप ध्यान में रखेंगे कि जिस दिशा में गति होती है gharshan bal उसके विपरीत दिशा में कार्य करती है। यहां तक आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे, जैसा कि मुझे लग रहा है कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आपने देखा कि यदि आप बाईं दिशा में बल लगाते हैं तो gharshan दाईं दिशा में कार्य करता है। यहाँ पे आपके पुस्तक में भी लिखा गया है, तो इस बात को भी आप क्या करेंगे, अच्छे से याद रखेंगे। यदि आप दाईं दिशा से बल लगाते हैं तो gharshan bal किधर से लगेगा? बाईं दिशा से लगेगा। दोनों स्थितियों में gharshan पुस्तक की गति का क्या करता है, विरोध करता है। gharshan bal सदैव ही लगाए गए बल का विरोध करता है मेरे प्यारे बच्चों। जब भी हम लोग कोई बल लगाते हैं तो gharshan bal उसका क्या करता है, विरोध करता है। उपरोक्त क्रियाकलाप में gharshan bal पुस्तक तथा मेज के पृष्ठों के बीच कार्य करता है। क्योंकि मेज पे ही क्या हो रहा है, पुस्तक जो है वो खिसक रहा है, घिसक घिसक के ऐसे चल रहा है, तो इसलिए जो है gharshan bal किसके किसके संपर्क के बीच में कर रहा है, कार्य कर रहा है, मेज के और पुस्तक के संपर्क पृष्ठ के बीच मध्य कार्य कर रहा है। क्लियर है यहां तक? चलो आगे देखो, क्या सभी पृष्ठों पर समान gharshan bal लगता है? क्या यह पृष्ठों के चिकने पर पर निर्भर करता है? आइए पता लगाएं। देखो आगे बढ़ने से पहले ये बात हम तुमको समझा देते हैं ऐसे ही कि जो gharshan bal होता है मेरे प्यारे बच्चों, वो क्या होता है कि जो पृष्ठ है, अगर चिकना पृष्ठ है तो वहाँ gharshan bal कम लगेगा, और थोड़ा खुरदुरा पृष्ठ है मतलब रुखड़ा है तो वहाँ पे gharshan bal ज़्यादा होगा। तो इसी बात को अभी समझाया गया है यहाँ पे कि gharshan को प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं, ठीक है। तो उन्हीं कारकों के बारे में अभी हम लोग समझेंगे। हमारे पास सबसे पहले है क्रियाकलाप बारह दशमलव दो, किसी ईंट के चारों ओर एक डोरी बांधिए। एक ईंट ले लेना है आपको और ईंट में क्या करना है, थोड़ा सा रस्सी जैसा अच्छा मजबूत वाला बांधिएगा, बांध लीजिए। ईंट को कमानीदार तुला द्वारा खींचिए और उसको क्या करना है, फिर रस्सी को पकड़ के आपको ऐसे ही खींचना है। अगर कमानीदार तुला आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं है, ठीक है। आपको कुछ बल लगाना पड़ता है, जैसा कि ईंट गति करना प्रारंभ करे। अब देखिए, जब कुछ बल लगाते हैं तो जिससे क्या करती है, ईंट जो है गति करना आरंभ कर देता है। और कमानीदार तुला का पाठ्यांक लीजिए। अब उसमें कमानीदार तुला मान लीजिए हो सकता है आपके पास नहीं हो, तो कमानीदार तुला अगर है तो बहुत अच्छा है, और नहीं तो हाथ से भी आप अनुभव करके इस चीज़ को देख सकते हैं। अभी कमानीदार तुला क्या होता है मैं आगे आप लोगों को समझाऊंगा। इससे आपको उस gharshan bal, अब जो gharshan bal है ना, उसकी माप प्राप्त हो जाएगी कमानीदार तुला का उपयोग करके जब उसको आप फर्श पे खींचेंगे। आगे देखिए आप लोगों को क्या करना है। कमानीदार तुला द्वारा ईंट को खींचा जा रहा है। अब ईंट पर पॉलीथीन का टुकड़ा लपेटिए। अब क्या करना है, ईंट पे एक पॉलीथीन का टुकड़ा लपेट देना है और उसी तरह से रस्सी से बांध करके और उसको क्या करना है, खींचना है। क्या आप उपरोक्त दोनों स्थितियों में कमानीदार तुला के पाठ्यांक में कोई अंतर पाते हैं? हाँ, इस स्थिति में कमानीदार तुला के पाठ्यांक में अंतर हो जाएगा। पहली स्थिति में जब आप ईंट को खींच रहे थे तो उस पर gharshan bal ज़्यादा लग रहा था, इसलिए ईंट को खींचना कठिन था, तो कमानीदार तुले का पाठ्यांक क्या आ रहा था, ज़्यादा आ रहा था। और दूसरी स्थिति में जब हम लोग उसके ऊपर पॉलीथीन लपेट देते हैं तो gharshan bal वहाँ पे क्या होता है, कम हो जाता है, इसलिए कमानीदार तुले का पाठ्यांक या रीडिंग जो है कम आएगा। मेरे प्यारे बच्चों, ईंट पर जूट का एक टुकड़ा लपेटकर इस क्रियाकलाप को दोहरा करके आप आगे प्रेक्षण को कर सकते हैं। तो यहाँ तक की बात आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी कि क्या मैं बताने का कोशिश कर रहा हूँ। हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक कमानीदार तुले का चित्र बना हुआ है। कमानीदार तुले में क्या होता है, यहाँ पे स्प्रिंग लगा रहता है और यहाँ पे एक हुक लगा रहता है और इस पे कुछ पाठ्यांक बने हुए हैं। जैसे यहाँ पे ग्राम में लिखा हुआ है पाठ्यांक। तो जब इस पे कोई वजनी चीज को लटकाया जाता है, पहले के ज़माने में लोग किसी चीज़ को तौलने के लिए इसी का उपयोग करते थे। यहाँ पे नीचे में जब कोई वजन ऐसे लटका दोगे तो क्या होगा, ये स्प्रिंग खींचेगा और जितना दूर तक ये स्प्रिंग जाएगा उतना रीडिंग हम लोग ले लेते हैं कि वह कितना वजनी है। तो इसका यही जो है सो फंक्शन है ना। आगे देखिए इस पे क्या बताया गया है। कमानीदार तुला वह युक्ति है जिसके द्वारा किसी वस्तु पर लगने वाले बल को मापा जाता है। हम लोग इसको जैसे मान लो कमानीदार तुला है तो ऐसे खींचेंगे तो स्प्रिंग, स्प्रिंग कुछ टाइट होगा, ऐसे ऐसे खींचेंगे तो क्या होगा, कुछ दूर तक हम लोग स्प्रिंग को खींच पाएंगे। तो उससे क्या होता था, उस पर हम लोग कुछ बल आरोपित कर रहे हैं, तो इसलिए कहा जाता है कि यह बल को मापने का एक यंत्र है। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? तो सबसे पहले तो इस बात को याद में रखिएगा। इसमें एक कुंडलित कमानी होती है। कुंडलित कमानी कहने का तात्पर्य वही है स्प्रिंग ना। कुंडलित कमानी होती है जिसमें बल लगाने पर प्रसार हो जाता है। जब उसको हम लोग बल लगाते हैं तो वो क्या होता है, थोड़ा सा फैल जाता है। स्प्रिंग को ऐसे खींचते हैं थोड़ा फैलता है ना। आपके पेन में स्प्रिंग डाला हुआ रहता है, उस स्प्रिंग को आप निकाल करके फैला करके देख सकते हैं कैसे वो फैलता है।
कमानी के इस प्रसार की माप इसके अंशांकित पैमाने पर चलने वाले संकेतन द्वारा की जाती है। और इस पे देखो, इस पे क्या है, कुछ अंशांकित पैमाने जो है यहाँ पे कुछ संकेत बने हुए हैं, इससे क्या कर लिया जाता है, इसके, इसकी माप कर ली जाती है। पैमाने के पाठ्यांक द्वारा बल का परिमाण प्राप्त होता है और जो पैमाना है उसके पाठ्यांक के द्वारा किसका माप पता चलता है, हमें बल का माप पता चलता है। तो यहाँ तक की बात आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब हम लोग 12.3 क्रियाकलाप समझेंगे कि उसमें क्या बताया गया है। किसी चिकने फर्श अथवा किसी मेज पर कोई आनत समतल बनाइए। आनत समतल कहने का तात्पर्य क्या है भाई? आनत समतल कहने का तात्पर्य है कि इस तरह का समतल आपको बनाना है, मतलब थोड़ा सा ऐसे ढलान वाला। आनत मतलब थोड़ा सा ढलान लेकर के ना ऐसे, ताकि उस पर किसी चीज को लुढ़काया जा सके, ठीक है। इसके लिए आप ईंटों के सहारे रखा कोई लकड़ी का तख्ता उपयोग कर सकते हैं। चित्र 12.4 ए में वह दर्शाया गया है। आनत समतल के किसी बिंदु ए पर पेन से कोई चिन्ह अंकित कीजिए। अब कोई पेंसिल सेल इस बिंदु से नीचे लुढ़कने दीजिए। रुकने से पूर्व यह मेज पर कितनी दूरी तय करता है, इस दूरी को क्या करना है आपको नोट करना है ना। तो ये चीज आप ध्यान से देखेंगे। जैसा कि यहाँ पे देखिए इसका फिगर आप लोगों को दिखाया गया है, यहाँ पे बच्चे दिख रहे हैं, देखिए इसी आनत तल की बात चल रही है। यहाँ देख रहे हैं पुस्तक के सहायता से, किताब के सहायता से एक कूट को ऐसे लगा लिया है बच्चा और आनत तल का निर्माण कर लिया है, मतलब ऐसे झुका हुआ तल का निर्माण कर लिया है। अगर आप भी अपने घर में बना करके इसको देख सकते हैं। मेज पर कोई कपड़ा बिछा लीजिए। अब पहले तो क्या करना है, ऐसे ही पहले बैटरी यूज होता है ना टॉर्च में, उस बैटरी को पहले लुढ़काएंगे तो कुछ दूर तक जाएगा, फिर उस पर पेंसिल लुढ़का करके देखेंगे, किताब को भी ऐसे सरका के आप देख सकते हैं। साथ ही साथ उसमें और सारे आलू को ले लीजिए, तो जो आपके पास सामग्री हो अवेलेबल उसको आप क्या कर सकते हैं, उस पर लुढ़का करके देख सकते हैं। बाद में क्या करना है, नीचे में कपड़ा बिछा लेना है जिसपे किसी तरह का सिलवट, सिलवट कहने का तात्पर्य यह हुआ कि उस पर कोई मतलब कहीं से मुड़ा हुआ ना हो कपड़ा, तो उसको सीधा करके बिछा लेना है और उसके बाद आपको बैटरी वगैरह को उस पर लुढ़का के देखना है कि कौन कितने दूर तक लुढ़क के जाता है। जैसे देखो यहाँ पे ये बच्चा है, ये बच्चा कुछ लुढ़का रहा है, अब इस पे क्या करता है, ये बैटरी को यहाँ से लुढ़काया तो जो बैटरी है इसका डिस्टेंस को आपको देखना है कि ये कितने, थोड़ा सा दूसरे कलर का पेन ले लेते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से दिख सके। देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक की जो इसकी डिस्टेंस है, ये दूरी आपको नोट करना। हो सकता है पेंसिल यहीं तक लुढ़क के जाए, हो सकता है किताब यहीं तक पहुंचे, तो इस बात को आप लोगों को देखना है। यही बात यहाँ पे, यही क्रियाकलाप करने के लिए आप लोगों को बताया गया है। आगे देखिए क्या कहता है, क्या सैल द्वारा चली गई दूरी जिस पृष्ठ पर वह चलती है उसकी प्रकृति पर निर्भर करती है। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि जिस चीज पे कोई चीज चलता है उस वस्तु का जो प्रकृति है, नेचर है, कि वो कितना रुखड़ा है या कितना मुलायम है, उस पे क्या करता है, कोई दूर तक, कितने दूर तक कोई वस्तु गति करेगा यह निर्भर करेगा। क्लियर है? क्या पेंसिल सेल के पृष्ठ पर चिकनापन भी चली गई दूरी को प्रभावित करता है? हाँ बिल्कुल, अगर वह ज़्यादा चिकना रहेगा तो ज़्यादा दूर तक चलेगा, क्योंकि उसके बीच में क्या है, जो gharshan bal कार्य कर रहा है वह थोड़ा कम हो जाएगा। तो यहाँ पे यही बात समझाई गई है। आगे देखो, आगे यहाँ पे समझाया गया है कि ये जो बच्चा है ना, कौन यहाँ पे बूझो है, ठीक है, ये क्या करता है, कि सेल जो है, मतलब जो छोटी-छोटी सेल थी, जो टॉर्च वाला, उसको तो हम लोग बैटरी ही बोलते हैं ना बोलचाल की भाषा में, ऐसे साइंटिफिक भाषा में उसको हम लोग सेल बोलते हैं। बहुत सारे सेल के जुड़ने से बैटरी का निर्माण होता है। तो वो जो सेल है ना, उस पर वो रेगमाल लपेट देना चाहता है, थोड़ा रेगमाल का टुकड़ा लपेट करके अब उसी प्रेक्षण को करना चाहता है। तो ये सारा बात यहाँ पे बताया गया है कि जो संपर्क सतह है वह चिकना है कि रुखड़ा है, इस बात पे घर्षण निर्भर करता है। घर्षण संपर्क में आने वाले दो पृष्ठों की अनियमितताओं के कारण होता है। घर्षण क्यों उत्पन्न होता है? जो दो पृष्ठ आपस में संपर्क में आ रहे हैं उनके बीच में अगर अनियमितता है तो उस अनियमितता के, अनियमितता कहने का तात्पर्य है खुरदुरापन या रुखड़ापन। तो दो पृष्ठों के बीच में जो रुखड़ापन है उसी के कारण क्या उत्पन्न होता है? घर्षण उत्पन्न होता है। ऐसे पृष्ठ जो देखने में बहुत चिकने लगते हैं उनमें भी बहुत सारी सूक्ष्म अनियमितताएं होती हैं। जैसे जो पृष्ठ आपको देखने में थोड़ा चिकना प्रतीत हो रहा है, इसको भी जब आप लोग सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखेंगे तो देखेंगे कि ये भी थोड़ा-थोड़ा क्या है, रुखड़ा बना हुआ है, इस तरह का खुरदुरा है मेरे प्यारे बच्चों ना। तो इस चीज को हमेशा ध्यान में आप लोगों को रखना है। जब हम एक पृष्ठ पर दूसरे पृष्ठ को गति कराने का प्रयास करते हैं तो हमें इस अंतःबंधन, तो उनके बीच में क्या होता है, अब देखिए एक मटेरियल ऐसा है और उसके ऊपर से दूसरा मटेरियल का सब सरफेस इस तरह से ला करके ऐसे बैठता है, क्लियर है। तो इसमें क्या होता है, एक दूसरे के गैप में खांचे में वे दोनों घुस जाते हैं, ठीक है। तो इसके चलते क्या होता है, उनके बीच में एक अंतःबंधन बन जाता है। तो जो ये अंतःबंधन है पर पार पाने के लिए कुछ बल लगाना पड़ता है, तो उसको हम लोगों को क्या करना पड़ता है, कुछ धक्का देना पड़ता है, बल लगाना पड़ता है। क्लियर है यहाँ तक? थोड़ा सा मैं इसे मिटा देता हूं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझा सकूं आगे कि क्या बताया गया है। खुरदुरे रुक्ष पृष्ठ पर ये अनियमितताएं अधिक संख्या में होती है, अतः यदि पृष्ठ रुक्ष हो तो घर्षण बल अधिक होता है। तो यहां से अब आप लोग बात समझ में आप लोगों को आ गया होगा कि अगर पृष्ठ कैसा हो, रुखड़ा हो, अगर कोई सतह रुखड़ा है तो उस पर घर्षण बल क्या होता है भाई, घर्षण बल अधिक होता है। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? चलिए आगे देखते हैं आगे आप लोगों को क्या समझाया गया है। यहाँ पे देखिए मेज पे एक पुस्तक का फिगर बनाया गया है, जो फिगर अभी हम ड्रॉ करके आप लोगों को दिखाए थे। पुस्तक का पृष्ठ यहाँ पे दर्शाया गया है और मेज का पृष्ठ दिखाया गया है, इसके बीच में कुछ अनियमितताएं दिखाई गई हैं। यहाँ तक आप लोगों को बात अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलिए थोड़ा सा हम लोग आगे समझने का कोशिश करते हैं कि आगे आप लोगों को क्या बताया गया है इसमें, ठीक है। थोड़ा सा ये स्क्रीन थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है, तो कोई बात नहीं है। देखिए हमने यह सीखा कि दो पृष्ठों के बीच अनियमितताओं के अंतःबंधन के कारण घर्षण होता है। हम लोग सीख लिए कि जो दो पृष्ठ हैं उनके बीच में जो अनियमितता के अंतःबंधन है उसके कारण क्या होता है, घर्षण होता है। यहां तक तो बात हम लोग सीख गए मेरे प्यारे बच्चों।
ये तो बात हम लोग समझ गए हैं। स्पष्ट है कि यदि पृष्ठों को बलपूर्वक दबाएं तो घर्षण में वृद्धि हो जाएगी। अब देखिए दो पृष्ठ हैं, अगर उस पर थोड़ा सा हम लोग ताकत लगा के बल लगा दें तो उनके बीच में जो गैप है, जैसे इस तरह से एक जो सरफेस है इसमें दूसरा सरफेस इस तरह से जो घुसा हुआ है, तो ये दोनों सरफेस और क्या हो जाएंगे, आपस में संपर्क में आ जाएंगे, चिपक जाएंगे। तो इस तरह से क्या होगा, उसके लिए उस पर और gharshan bal अधिक कार्य करने लगेगा, ठीक है। तो इनके gharshan bal में वृद्धि हो जाएगी। इसका अनुभव आप किसी चटाई को उस समय खींच कर कर सकते हैं जब उस, अब देखिए इसको समझना है कि अगर किसी चीज़ पे हम लोग बल लगाते हैं तो gharshan bal बढ़ जाता है। इसको अगर समझना है तो आप क्या करेंगे, तो आप मेरे प्यारे बच्चों क्या करेंगे कि एक चटाई ले लेंगे, या फिर चटाई ना हो तो चादर ले लीजिए। चादर पे एक बच्चे को क्या करेंगे, खड़ा कर देंगे, उसके बाद उसको खींचने का प्रयास करेंगे तो देखेंगे खींचने में दिक्कत हो रहा है, ज़्यादा बल लगाना पड़ रहा है, और उसको ऐसे ही अगर खींचना रहे तो आसानी से उस चादर को हम लोग खींच सकते हैं। तो यही बात यहाँ पे आप लोगों को समझाने का कोशिश किया गया है। अब देखिए यहाँ पे एक बच्चा है, ये बच्चा क्या कर रहा है, इस बॉक्स को, बक्से को धक्का देने का कोशिश कर रहा है, धक्का दे करके इसको सरकाने का कोशिश कर रहा है। बॉक्स को गतिमान रखने के लिए लगातार धकेलना पड़ता है। अब देखते हैं ना कि किसी बक्से को जब हम लोगों को गति में रखना रहता है तो बार बार उस पर हम लोग क्या करते हैं, धक्का देते रहते हैं। अच्छा, अब इन सारे बातों को कंटिन्यू करने से पहले आपको मैं यहाँ पे एक बात अब क्लियर कर देना चाहता हूँ, क्योंकि घर्षण के बारे में अब आप लोग थोड़ा थोड़ा समझ गए हैं। देखो घर्षण कितने प्रकार का होता है, चार प्रकार का होता है। कितने प्रकार का घर्षण होता है, चार प्रकार का। पहले घर्षण को हम लोग स्थैतिक घर्षण बोलते हैं, जो उसके पोजीशन स्थिति के कारण होता है उसको स्थैतिक घर्षण बोलते हैं। दूसरे घर्षण को हम लोग सर्पी घर्षण बोलते हैं। कौन सा घर्षण, सर्पी घर्षण। जैसे एक पृष्ठ रखा हुआ है, एक मिनट थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए कोई ऐसे पृष्ठ है, जैसे मेज बना हुआ है और इसके ऊपर कोई बुक रखा हुआ है, तो बुक को जब हम लोग ऐसे घिसीट कर, जैसे सांप चलता है ना, सांप कैसे ऐसे ऐसे चलता है, तो इस दो पृष्ठ जब एक दूसरे पे सरक सरक के चलते हैं तो दोनों पृष्ठ में क्या होता है, उसमें सर्पी घर्षण कार्य करता है। क्लियर है। तीसरा घर्षण है, वह घर्षण है लोटनिक घर्षण। कैसा घर्षण है मेरे प्यारे बच्चों, लोटनिक। कोई भी गोला चीज जब लुढ़कता है किसी पृष्ठ पर तो वहां पे जो gharshan bal कार्य करता है उसको हम लोग लोटनिक घर्षण के नाम से जानते हैं। और चौथा एक घर्षण है उसको हम लोग तरल घर्षण के नाम से जानते हैं। ठीक है, तरल घर्षण क्या है कि जैसे जो गैस में और द्रव, द्रव में जो gharshan bal कार्य करता है उसको हम लोग तरल घर्षण के नाम से जानते हैं। तो यही चार gharshan bal आप लोगों को पढ़ना है। अभी उसका बीच बीच में नाम आएगा तो उसको हम लोग क्या करेंगे, उसको भी समझते जाएंगे, तो आपके दिमाग में बना रहेगा, तो आप उस पर ध्यान देंगे, गौर करेंगे ना। तो आगे चलते हैं, अब समझते हैं क्या बताया गया है। अपने उन अनुभवों को याद कीजिए जब पिछली बार आपने किसी भारी बॉक्स को एक स्थान से दूसरे स्थान पर सरकाया था। बल चैप्टर जब हम आप लोगों को पढ़ा रहे थे तो उस समय भी इसके बारे में हम लोग चर्चा किए थे। चित्र बारह दशमलव छह अभी जैसा देख लिए हैं। यदि आपको इस प्रकार का कोई अनुभव नहीं है तो अब इस प्रकार का अनुभव कीजिए, जाकर के कोई बक्सा को आप सरका करके देखिए, ठीक है, या कोई लकड़ी का टुकड़ा या पत्थर को खिसकाने का कोशिश कीजिए। कौन सा कार्य आसान है, विराम अवस्था से किसी बॉक्स को गतिशील करना अथवा किसी गतिशील बॉक्स को उसी दशा में रखना। देखो, जब किसी वस्तु को हम लोग विराम अवस्था से गति की अवस्था में लाते हैं तो उस पे हम लोगों को अधिक बल लगाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि वहां पे स्थैतिक घर्षण कार्य करता है और स्थैतिक घर्षण बल का मान क्या होता है, उसके लिए हम लोगों को ताकत अधिक लगाना पड़ता है। क्लियर है? किसके अपेक्षा? कोई गतिशील वस्तु जो है जिसको हम लोग ऐसे धक्का देके किसी फर्श पे सरका रहे हैं तो वहां पे उस पे कौन सा सर्पी घर्षण कार्य कर रहा है, तो उसके अपेक्षा कौन सा घर्षण बल अधिक होता है भाई बताइए? तो स्थैतिक घर्षण अधिक होता है। इसलिए जो विराम अवस्था में कोई वस्तु है उसको गति में लाने के लिए अधिक बल लगाना पड़ेगा और जो गतिशील वस्तु है उसको गति में रखने के लिए हमको कम बल लगाना पड़ेगा। तो यहाँ बात आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे देखिए क्या बताया गया है। किसी रुकी हुई वस्तु को विराम से गति प्रारंभ करने के लिए स्थिति में घर्षण पर पार पाने के लिए वस्तु पर लगाया जाने वाला बल स्थैतिक घर्षण का माप होती है। तो अभी आप लोगों को पहला घर्षण मिल गया जिसका मैं बात कर रहा था। किसी रुकी हुई वस्तु को, जब कोई वस्तु रुकी हुई है तो उसको विराम अवस्था से गति प्रारंभ करने के लिए स्थिति में घर्षण पर पार पाने के लिए वस्तु पर लगाए जाने वाले बल, तो उस पे जो उस समय हम लोग बल लगाते हैं ताकि जो स्थैतिक घर्षण है उसको हम लोग पार कर जाएं, तो ये किसका है, स्थैतिक घर्षण का क्या होता है, माप होता है। क्लियर है यहां तक? तो यहां तक आप लोग क्या करेंगे, अच्छे से याद रखेंगे। इसके विपरीत किसी वस्तु को उसी चाल से गतिशील रखने के लिए आवश्यक बल उसके सर्पी घर्षण का माप होता है। जब कोई वस्तु किसी वस्तु पे सरकना शुरू कर दिया तो उसको फिर गति में बनाए रखने के लिए जितना हमको बल लगाना पड़ता है उस बल को हम लोग सर्पी घर्षण का माप कहते हैं। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? चलिए अब आगे चलते हैं। आगे आप लोगों को क्या बताया गया है, जब बॉक्स सरकना आरंभ कर देता है तो उसके पृष्ठ के संपर्क बिंदुओं को उतना समय, अब ऐसा क्यों होता है इस बात को समझो। जैसे कोई मान लीजिए वस्तु क्या है, स्थिर है, स्थिर है यानी यहाँ पे कौन एक सरफेस है, किसी पृष्ठ पे कोई वस्तु स्थिर है, तो यहाँ पे जो घर्षण बल कार्य कर रहा है, यहाँ पे जो घर्षण बल कार्य कर रहा है वह स्थैतिक घर्षण बल कार्य कर रहा है। अब इसको जब गति में लाना है तो इसमें हमको बहुत तेज धक्का देना पड़ेगा। जब हम लोग धक्का देंगे तो यह वस्तु क्या होगा, थोड़ा सा अब आ जाएगा यह वस्तु गति में। कैसा आ जाएगा, गतिशील हो गया यह वस्तु। अब इस पे क्या करना होगा, हम लोगों को थोड़ा सा कम बल लगाना होगा इसको गति में रखने के लिए। कम बल क्यों लगाना होगा? अब कम बल इसलिए लगाना होगा कि जब कोई वस्तु गति में आ जाती है तो उनके संपर्क सतह जो होते हैं ना, उनको आपस में धंसने के लिए एक दूसरे के ऊपर, जैसे उनके बीच में जो गैप बना हुआ है, इस गैप में धंसने के लिए उनको क्या होता है, उनको समय थोड़ा कम मिल पाता है, वो जल्दी जल्दी एक दूसरे पे पास होने लगते हैं, तो इनके बीच में थोड़ा समय कम मिलता है कि सरफेस के ऊपर सरफेस धंस सके। तो उस कंडीशन में स्थैतिक घर्षी gharshan bal से जो सर्पी gharshan bal है मेरे प्यारे बच्चों, वह कम होता है। यही बात यहाँ पे आप लोगों को समझाया गया है। तो इस लाइन को आप क्या करेंगे, अच्छे से याद रखेंगे, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जब भी बनता है तो जहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट लिखा हुआ रहता है एनसीईआरटी में, तो उस कॉन्सेप्ट वाले जगह से ही पूछा जाता है। तो इस तरह का जहाँ पे बात लिखा हो तो उसको बहुत ध्यान से गौर से आप लोगों को याद रखना है। किसी बॉक्स में गति आरंभ करने की अपेक्षा पहले से ही गतिमान बॉक्स की गति बनाए रखना सरल होता है। तो ये जो कॉन्सेप्ट बताए इसी के कारण ऐसा होता है। आ रही होगी अब आप लोगों को बात यहाँ से अच्छे से समझ में। घर्षण हानिकारक परंतु अनिवार्य। अब देखो घर्षण जो है ना वो हानिकारक है लेकिन अनिवार्य है, ठीक है। घर्षण के हमारे जीवन में कुछ लाभ भी हैं और कुछ हानि भी है। तो अभी हम लोग यहाँ पे घर्षण का लाभ भी देखेंगे और साथ ही साथ घर्षण से हम लोगों को क्या हानि होता है, इन दोनों चीज़ों के संबंध में हम लोग समझेंगे इस हेडिंग के अंतर्गत। हाँ देखो अब क्या करना है, अब अपने कुछ अनुभवों को याद कीजिए। किसी कांच के गिलास अथवा किसी कुल्हड़ में से किसी पकड़े रखना आसान है। अब बताओ किसे आप आसानी से पकड़ के रख सकते हैं, कांच के गिलास को कि किसी कुल्हड़ के गिलास को आप आसानी से पकड़ के रख सकते हैं? तो कांच के गिलास को पकड़ना थोड़ा कठिन होता है क्योंकि उसका सरफेस क्या होता है, चिकना होता है, और कुल्हड़ को पकड़ना आसान होता है क्योंकि उसका जो सरफेस होता है वो कैसा होता है, थोड़ा रुखड़ा होता है। मान लीजिए किसी गिलास का बाहरी पृष्ठ चिकना है अथवा उस पर पकाने के तेल की परत चढ़ी है, अगर मान लीजिए कोई कांच का गिलास है उस पर तेल लगा दे तो वो और चिकना हो जाएगा, चढ़ी है तो क्या उसे हाथ में पकड़ना आसान होगा अथवा अधिक कठिन? तो उस कंडीशन में उसे हाथ में पकड़ना कठिन हो जाएगा क्योंकि उसके बीच का gharshan bal मतलब गिलास और हाथ के बीच का gharshan bal क्या हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा और गिलास आसानी से जमीन पे गिर जाएगा। जरा सोचिए यदि घर्षण न हो तो क्या आपके लिए गिलास को पकड़े रखना संभव हो पाएगा? नहीं, बिल्कुल संभव नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे यही बात समझाया गया है। यह भी याद कीजिए कि मार्बल के गीले फर्श अथवा कीचड़ वाली पगडंडी पर चलना कितना कठिन होता है। मार्बल का जो गीला फर्श होता है ना, तो उस पे और कीचड़ वाले पगडंडी पे चलना बहुत कठिन होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे gharshan bal बहुत कम हो जाता है। यदि घर्षण ना हो तो आप पेन अथवा पेंसिल से नहीं लिख सकते। अब देखिए gharshan bal के कारण ही हम लोग पेन या पेंसिल से लिख पाते हैं, ठीक है, या किसी पगडंडी पे हम लोग gharshan bal के कारण ही चल पाते हैं, या अपने घर के फर्शों पे हम लोग gharshan bal के कारण ही चल पाते हैं। तो यह gharshan bal का क्या है, फायदा है हम लोगों को, इसी के चलते तो हम लोग चल फिर पा रहे हैं या लिख पा रहे हैं। श्याम पट जो होता है, मतलब जिस बोर्ड पे हम लोग लिखते हैं, आपके स्कूल में लिखा जाता होगा चौक से, तो क्या होता है उस पर चौक का कुछ परत चढ़ जाता है, कुछ कण क्या होते हैं टूट करके वहां पे चढ़ जाते हैं। तो ऐसा संभव क्यों हो, हो पाता है, श्याम पट पे लिखना संभव क्यों हो पाता है मेरे प्यारे बच्चों? वहां पे gharshan bal के कारण ही लिखना संभव हो पाता है। तो यहां तक आप लोगों को बात अच्छे से समझ में आ गई होगी।
यदि सड़क तथा वाहन के टायरों के बीच घर्षण न होता तो उन वाहनों की न तो गति आरंभ की जा सकती थी, न ही उन्हें रोका जा सकता था। तो घर्षण के कारण ही जो सड़क पे जो गाड़ियां दौड़ती हैं वो घर्षण बल के कारण ही दौड़ पाती हैं, नहीं तो वो क्या होता, उनको चलाना संभव नहीं था, न ही दिशा परिवर्तन की जा सकती थी और न ही उनका डायरेक्शन चेंज किया जा सकता था। तो ये भी घर्षण बल का लाभ है हम लोगों को एक। यदि कोई वस्तु गति आरंभ कर दे तो वह कभी नहीं रुकेगी यदि वहां घर्षण न हो। ये पॉइंट बहुत क्या है, महत्वपूर्ण है, इसे आप हमेशा याद रखेंगे कि अगर घर्षण बल न हो, मतलब नगण्य शून्य हो जाए, तो एक बार अगर कोई वस्तु चलना प्रारंभ कर देगी तो वह फिर कभी भी रुकेगी नहीं। आप दीवार में कील नहीं ठोक पाते, दीवार में कील तभी ठोक पाते हैं जब उसके बीच में घर्षण बल होता है, अथवा धागे में गांठ नहीं बांध पाते, घर्षण के बिना कोई भवन निर्माण नहीं हो सकता था। तो इसलिए क्या है कि जो घर्षण बल है ना, ये हमारे जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण चीज है। इसके बगैर हम लोग का बहुत सारा कार्य करना संभव नहीं हो पाता। इसके विपरीत अब चलिए, यहाँ तक तो घर्षण बल के क्या लाभ हो सकते थे। आप लोगों को कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है कि घर्षण बल के किन्हीं पांच लाभ के बारे में लिखिए और पांच हानि के बारे में लिखिए, या तीन लाभ के बारे में या तीन हानि के बारे में लिखिए। तो उस कंडीशन में आप लोग लाभ लिख देंगे, अब हानि के बारे में समझते हैं। इसके विपरीत घर्षण हानिकारक भी है। घर्षण के कारण वस्तुएं घिस जाती हैं। जैसे कोई सतह, जूता है आपका, आप लोग जो जूता पहनते हैं देखते हैं ना, जूता कुछ दिनों के बाद घिस जाता है। चाहे वह बेंच, चाहे वह पेंच, बॉल बेयरिंग अथवा जूतों के सोल ही क्यों ना हो, ये सब क्या होता है, कुछ समय के बाद घिस जाता है। <clears throat> आपने रेलवे स्टेशनों पर पैदल ऊपरी पुलों की घिसी पिटी सीढ़ियां देखी होगी। देखते हैं ना रेलवे स्टेशन पर चूंकि बहुत सारे लोग प्रत्येक दिन सीढ़ी पे चढ़ते उतरते हैं, तो वहां पे क्या होता है, जो लोहे का भी जो सीढ़ी होता है वो भी घिस जाता है धीरे धीरे। घर्षण से उष्मा, उष्मा भी उत्पन्न होती है। घर्षण बल जो है उसके कारण उष्मा उत्पन्न होती है। जैसे पंखा जब चलता है तो पंखा के घूमने के कारण देखते हैं ना, उसका पीछे वाला जो रहता है जहाँ पे कॉयल लगा रहता है वो गर्म हो जाता है। ठीक इसी तरह से हम लोग अपनी हथेलियों को इस प्रकार से आपस में रगड़ के देख सकते हैं कि घर्षण के कारण क्या होता है, कुछ देर के बाद हम लोगों की हथेलियां गर्म हो जाती हैं। तो घर्षण क्या करता है, उष्मा भी उत्पन्न करता है। आप क्या अनुभव करते हैं, जब आप माचिस की तिल्ली को किसी रुक्ष पृष्ठ से रगड़ते हैं तो वह आग पकड़ लेती है, क्योंकि वहां पे भी क्या हो रहा है, उष्मा उत्पन्न हो रहा है। आपने यह देखा होगा कि विद्युत मिक्सचर को कुछ मिनट तक चलाने पर उसका जार गर्म हो जाता है, होता है ना मेरे प्यारे बच्चों। आप ऐसे बहुत से उदाहरण दे सकते हैं जिसमें घर्षण द्वारा क्या होता है, घर्षण के द्वारा उष्मा उत्पन्न होती है। वास्तव में जब हम किसी मशीन का उपयोग करते हैं तो घर्षण से उत्पन्न उष्मा के कारण अत्यधिक ऊर्जा भी नष्ट होती है। निम्नलिखित अनुभाग में हम घर्षण को कम करने के उपायों पर चर्चा करेंगे। अब यहाँ तक तो हम लोग समझ लिए कि घर्षण से क्या-क्या हम लोगों को हानियां हुई और क्या-क्या हम लोगों को लाभ हो रहा है। अब थोड़ा सा घर्षण को हम लोग कैसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं, अब इसके बारे में समझते हैं कि घर्षण बढ़ा करके हम लोग कुछ क्या होता है, कुछ काम को करने के लिए हमको घर्षण बढ़ाना पड़ता है और कभी-कभी कुछ कार्य को सुविधापूर्वक संपन्न करने के लिए घर्षण बल को घटाना पड़ता है। तो ये दोनों परिस्थितियों के बारे में अभी हम लोग समझेंगे।
पिछले अनुभाग में आपने देखा कि कुछ परिस्थितियों में घर्षण वांछनीय होता है, मतलब बढ़िया है, और कुछ में क्या है, खराब है। क्या आपने कभी यह सोचा है कि आपके जूते की तली खांचेदार क्यों होती है? जो हम लोग जूता पहनते हैं ना, उसके देखते हो ना, जो सोल होता है नीचे वाला, उस पर बढ़िया खांचा बना हुआ रहता है। जो चिकना वाला रहता है उसको हम लोग फेंक देते हैं, जो गिरने लगते हैं बार बार तो फेंकना ही पड़ेगा। चित्र 12.11 ए खांचे जूते की फर्श से पकड़ बनाते हैं, जिसके कारण आप चलते समय सुरक्षित रहते हैं। मतलब जो जूते का क्या है, जो सतह है, उस पर जब खांचा बना हुआ रहेगा तो घर्षण बल को क्या कर देगा, बढ़ा देगा, तो इसलिए उससे चलना आसान हो जाता है। इसी प्रकार कारों, ट्रकों तथा बुलडोजरों के टायर भी खांचेदार होते हैं। देखें ना, जितने भी टायर होते हैं उस पर खांचे बने हुए रहते हैं, जिससे सड़क से उनकी पकड़ अच्छी बनी रहती है। तो यहाँ तक क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों। यहाँ पे देखिए फोटो दिखाया गया है, तो ये तो आप लोग बहुत अच्छे से देखे हैं। स्वचालित वाहनों तथा साइकिल की ब्रेक प्रणालियों में ब्रेक पैडों का उपयोग करके हम जानबूझकर घर्षण में वृद्धि कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या कर रहे हैं, वहां पे घर्षण बल को बढ़ा रहे हैं। जब आप कोई साइकिल चलाते हैं तो उसके ब्रेक पैड पहिए को स्पर्श नहीं करते, परंतु जब आप ब्रेक लीवर को दबाते हैं तो ब्रेक पैड घर्षण के कारण रिम की गति को क्या कर देती है, रोक देती है या रोक देते हैं, और पहिया गति करना बंद कर देता है। होता है ना ऐसा, साइकिल चलाते समय या मोटरसाइकिल आप जब चलाते होंगे या कार चलाते होंगे तो उस समय इस चीज़ को अनुभव किए होंगे। आपने यह देखा होगा कि कबड्डी के खिलाड़ी अपने हाथों पर मिट्टी रगड़ते हैं। जब कबड्डी आप लोग खेलते हैं, आपके स्कूल में कबड्डी जब होता होगा, या फिर आप लोग जब कबड्डी के खिलाड़ी को देखते होंगे तो क्या करते हैं, अपने हाथों पर मिट्टी लगाते हैं ताकि उनको दूसरे खिलाड़ी को पकड़ने में क्या हो, सहूलियत हो सके। व्यायामी मतलब जिमनेस्ट जो होते हैं, अपने हाथों पर कोई रुक्ष पदार्थ लगा लेते हैं, रुखड़ा चीज लगा लेते हैं ताकि घर्षण में वृद्धि करके अच्छी पकड़ बना सके। तो इन सारे कंडीशन में क्या किया जा रहा है, घर्षण बल को बढ़ाया जा रहा है ताकि उनको कार्य करने में सहूलियत हो। यद्यपि कुछ अन्य परिस्थितियों में घर्षण अवांछनीय होता है, तो यहाँ पे क्या होता है, घर्षण बल से जब अब हानि होने लगेगा, जहाँ पे घर्षण बल से हमें हानि होगा तो वहाँ हम लोग घर्षण बल को कम करेंगे, और जहाँ पे घर्षण बल से हमको लाभ होना है वहाँ पे घर्षण बल को और बढ़ाएंगे। यही कॉन्सेप्ट है। कैरम बोर्ड पर आप महीन पाउडर क्यों छिड़कते हैं? जब हम लोग कैरम खेलते हैं तो कैरम कैरम के बोर्ड गोटी और उसके जो कैरम का जो स्पर्श पृष्ठ है वहां पे घर्षण बल कम लगे, उसलिए उस पर हम लोग क्या छिड़कते हैं, पाउडर छिड़क देते हैं, ठीक है। आपने यह नोट किया होगा कि जब हम दरवाजों के कब्जों चूल्हों में तेल की कुछ बूंदें डालते हैं तो दरवाज़ा सहज ही घूमने लगता है, ठीक है। ग्रिल वगैरह में हम लोग डालते हैं ना, मोबिल वगैरह डाल देते हैं या तेल वगैरह डालते हैं, या फिर आपके घर में जो मम्मी मशीन यूज करती हैं, सिलाई मशीन, उसमें देखते होंगे कि तेल ऑयल डालती हैं। साइकिल तथा मोटर के मैकेनिक इन भी क्या करते हैं, मिस्त्री जो होते हैं, इन मशीनों के गतिशील भागों के बीच ग्रीज लगाते हैं। देखे होंगे आप, ग्रीज का उपयोग करते हैं। उपरोक्त सभी परिस्थितियों में हम दक्षता में वृद्धि के लिए घर्षण को कम करते हैं। तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है, घर्षण बल को कम किया जा रहा है। क्यों? ताकि उनकी दक्षता बढ़ सके, काम करने की जो सामर्थ्य है वह क्या हो सके, बढ़ सके। जब तेल, ग्रीज अथवा ग्रेफाइट को किसी मशीन, अब देखो यहाँ पे तीन नाम लिखा गया है मेरे प्यारे बच्चों। पहला क्या है, तेल लिखा गया है, दूसरा ग्रीज है और तीसरा ग्रेफाइट है। ये तीनों नाम को अभी आपको क्या करना है, याद रखना है। ये क्या करते हैं, गतिशील जो पुर्जे हैं के बीच में लगने पर उनको, उनका जो घर्षण बल है उसको कम कर देते हैं। ठीक है, यहाँ तक। और जो इस तरह के चीज है ना, जो घर्षण बल को कम करते हैं, उनको एक खास नाम से जाना जाता है, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, स्नेहक के नाम से जानते हैं। गति सहज बन जाती है, घर्षण कम करने वाले पदार्थों को स्नेहक हम लोग कहते हैं। क्लियर है यहां तक? आगे देखो, कुछ मशीनों में स्नेहक के रूप में तेल का उपयोग न करने की सलाह दी जाती है। अब जैसे कुछ मशीन ऐसे होते हैं जिसमें अगर हम लोग तेल का प्रयोग करें स्नेहक के रूप में तो वो क्या होता है, उसके खराब होने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो वैसे कंडीशन में हवा का पैड जो है उसके जगह पर उपयोग किया जाता है। तो कुछ मशीनों में उपयोग न करने की सलाह दी जाती है, वहां पर घर्षण कम करने के लिए गतिशील पुर्जों के बीच वायु की गद्दी का उपयोग किया जाता है। ठीक है, किसका प्रयोग किया जाता है? वायु की गद्दी का प्रयोग किया जाता है। तो ये कभी-कभी आप लोगों से ऑब्जेक्टिव सवाल पूछ लेता है, तो इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे। क्या ध्यान में रखेंगे कि वैसे मशीन जिसमें स्नेहक के रूप में तेल का प्रयोग नहीं किया जा सकता है, वहां स्नेहक के रूप में किस चीज का प्रयोग किया जाता है। तो वहां पे ऑप्शन में दिया हुआ रहेगा चार, तो उसमें से एक वायु की गद्दी भी दी हुई रहेगी, उसको आपको टिक कर देना है। यहाँ पे संपर्क सतह आप लोगों को दिखाया गया है, तो ये तो मैं पहले ही बता दिया हूँ, तो यह उतना महत्वपूर्ण नहीं है। अब आगे देखिए क्या बताया गया है। क्या हम पृष्ठों पर पॉलिश करके अथवा अत्यधिक मात्रा में स्नेहक पदार्थों का उपयोग करके घर्षण को घटाकर शून्य कर सकते हैं? नहीं, ऐसा कभी नहीं होता है। घर्षण कभी भी शून्य नहीं होता है। आगे आप लोगों को बताया गया है, घर्षण कदापि पूर्णतः समाप्त नहीं हो सकता। कोई पृष्ठ पूर्णतः चिकना नहीं होता, उसमें कुछ अनियमितताएं अवश्य होती है। तो यह भी बात आप लोगों को क्या करना है, याद रखना है कि क्या घर्षण बल को पूर्णतया शून्य किया जा सकता है। तो आप लोग वहां पे उत्तर लिखेंगे नहीं, यह संभव नहीं है। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। पहिए घर्षण कम कर देते हैं। अब जो पहिया होता है ना, वो क्या करते हैं, घर्षण बल को कम कर देते हैं। कैसे? आपने अटैचियों तथा अन्य भारी सामानों असबाबों पर रोलर जड़े देखे होंगे। देखते हैं ना कि जो अटैची है, मान लीजिए उसमें चक्का वाला एक अटैची है, एक बिना चक्का वाला, तो बिना चक्का वाला अटैची को अगर आप ऐसे घिसीट करके लाएंगे तो बर्बाद हो जाएगा पूरी तरह से। घर्षण के कारण क्या हो जाएगा, घिस जाएगा नीचे से। तो उसको कम क्या करते हैं, घर्षण को कम करने के लिए उसमें दो चक्का लगा दिया जाता है। अब जब चक्का लगा देते हैं भाई साहब, तो वहां पे क्या होता है, थोड़ा सा हम लोगों को सहूलियत होने लगता है, वो क्योंकि वहां पे घर्षण बल कम हो जाता है। ऐसे सामानों को कोई छोटा बच्चा भी आसानी से खींच सकता है। ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा अभी मैंने समझा दिया कि वहां पे घर्षण बल क्या होता है, कम हो जाता है। देखिए यहाँ पे एक बच्चा आपको दिख रहा होगा, ये क्या कर रहा है, अपने सूटकेस को ला रहा है ऐसे खींच करके, और इस ट्रॉली में यहाँ पे लगा हुआ है क्या, चक्का लगा हुआ है। तो ये क्या कर रहा है, घर्षण बल को कम कर दे रहा है। आगे देखिए, बेलनाकार आकृति की कुछ पेंसिलें लीजिए, आपके घर में कुछ पेंसिल होगा, पेंसिल नहीं होगा तो पेन भी ले सकते हैं। इन्हें मेज पर एक दूसरे के समानांतर रखिए, इसके ऊपर कोई मोटी पुस्तक रखिए। अब पुस्तक को धकेलिए, आप यह पाएंगे कि पुस्तक के गतिशील होने पर पेंसिल लुढ़कती है। पेंसिल की इस प्रकार की गति को लोटनिक गति कहते हैं। पहले ही हम आप लोगों को समझा चुके हैं कि कोई जो चक्का चलता है, जो गोल गोल घूम करके कोई चीज जब किसी वस्तु, कोई सतह पर जब कोई वस्तु क्या होता है, लुढ़क करके चलता है, तो इस तरह का जो वस्तु है वह एक खास तरह का घर्षण बल वहां पे काम करता है। उस घर्षण बल को हम लोग लोटनिक घर्षण के नाम से जानते हैं, ठीक है, या गति को लोटनिक गति भी कहते हैं। तो लोटनिक गति के कारण लोटनिक घर्षण बल वहां पे काम करेगा। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? क्या आप यह अनुभव करते हैं कि पुस्तक को सरकाने की तुलना में इस प्रकार गतिशील कराने में घर्षण कम हो गया? तो जो लोटनिक घर्षण होता है ना, उसमें सर्पी घर्षण की अपेक्षा क्या होता है, घर्षण बल थोड़ा सा कम होता है। क्लियर है? क्लियर है ना? चलो आगे देखो, क्या आपने भारी मशीन को उनके नीचे लकड़ी के लट्ठे रखकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते देखे हैं? आप लोग देखे होंगे कि जो भारी मशीन रहता है उसके नीचे क्या करते हैं, लकड़ी का लट्ठा लगा करके, और ऐसे खास करके जब जो बड़ा समुद्र वाला जो जहाज होता है ना, तो जब वो पानी में घुसते रहता है तो वहां पे देखना किस तरह से गोला गोला ऐसे रह करके जिसमें हवा भरा हुआ रहता है उसके ऊपर ऐसे चला करके और उसको समुद्र में उतारा जाता है। तो उसको आप नेट पे सर्च करके देख सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों। आगे देखिए, जब एक वस्तु किसी दूसरे वस्तु के पृष्ठ पर लुढ़कती है तो उनकी गति के प्रतिरोध को लोटनिक घर्षण कहते हैं। यहाँ पे आप लोगों के किताब में इसका परिभाषा लिखा हुआ है सीधा सीधी, तो इसको आपको क्या करना है, याद कर लेना है ना कि लोटनिक घर्षण किसे कहते हैं। अब समझ में आ गया होगा, पहले ही हम आप लोगों को ये चीज अच्छे से समझा दिए हैं। लोटन घर्षण कम कर देता है। अब देखो लोटन जो है, जो मतलब लुढ़क लुढ़क के जब कोई चीज इस तरह से चलता है, गोल गोल गति करके चलता है, ऐसे लुढ़क लुढ़क के चलता है, तो उसमें क्या होता है, घर्षण बल बहुत कम हो जाता है। किसी वस्तु को दूसरी वस्तु पर सरकाने की तुलना में लोटन करना सदैव आसान होता है। किसी वस्तु को हम लोग किसी वस्तु पर सरकाते हैं, उससे आसान है कि उस पर वो लुढ़क लुढ़क के चले ना, तो इसीलिए जो सर्पी घर्षण है उससे लोटनी घर्षण बल का मान क्या होता है, कम होता है। क्लियर है? आगे देखो, यही कारण है कि रोलर जड़ा सामान खींचना सुविधाजनक होता है। जिसमें रोलर लगा हो उसको क्या करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे देखो, एक यहाँ पे इसको मिटा देते हैं क्योंकि ये रोलर पे आ जा रहा है तो आप लोगों को दिक्कत हो रहा होगा देखने में। देखिए यही कारण है कि रोलर जड़ा सामान खींचना सुविधाजनक होता है ना। क्या अब आप यह समझ सकते हैं कि पहिए के आविष्कार को मानव जाति की महानतम खोजों में क्यों गिना जाता है? अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो पहिए का आविष्कार हुआ था उसे मानव जाति के महानतम खोजों में क्यों शामिल किया जाता है, क्योंकि लोटनी घर्षण सर्पी घर्षण से कम होता है। मैं उस समय से यही बात बोलते आ रहा हूं और आप लोगों के बुक में भी देखिए यहाँ पे लिख दिया गया है। तो इसको तो एकदम अच्छे से जो बात यहाँ पे लिखा गया है इसको अच्छे से क्या करेंगे आप लोग, याद कर लेंगे मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। लोटनी घर्षण सर्पी घर्षण से क्या होता है, कम होता है। इसलिए अधिकांश मशीनों में सर्पण को बॉल बेयरिंग के उपयोग द्वारा लोटन में प्रतिस्थापित कर दिया जाता है। जो सर्पी घर्षण है उसको कन्वर्ट करके बॉल बेयरिंग के सहायता से उसको लोटनी घर्षण में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ताकि वहां पे घर्षण बल क्या हो, कम लगे और मशीन को कम से कम नुकसान हो। छत के पंखों तथा साइकिलों में धुरी तथा नाभि हब के बीच बॉल बेयरिंग का उपयोग करके करने का उदाहरण जो है यह सामान्यतः लोटनी घर्षण का उदाहरण है। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? तो यहाँ तक आप अच्छे से समझ गए होंगे कि क्या मैं समझाना चाह रहा हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये बॉल बेयरिंग दिया हुआ है। यहाँ पे क्या किया गया है कि जो सर्पी घर्षण है उसको कन्वर्ट करा दिया गया है इस किसमें, लोटनी घर्षण में, जिसके चलते यहाँ पे क्या हो रहा है, घर्षण बल कम कार्य, कार्य कर रहा है। अब हम लोग जो अंतिम घर्षण है जिसके बारे में पहले ही हम आप लोगों को बताए थे, वह है चौथा तरल घर्षण। तो अब हम लोग तरल घर्षण के बारे में समझेंगे कि तरल घर्षण आखिर होता क्या है। आप जानते हैं कि वायु अत्यंत हल्की तथा विरल होती है। हवा जो है वो बहुत हल्की होती है और साथ ही साथ विरल, मतलब विरल कहने का तात्पर्य है कि उसके जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत दूर दूर होते हैं, ठीक है। फिर भी इससे होकर गति करने वाली वस्तुओं पर वायु घर्षण बल लगाती है। लेकिन हवा में जो चीज़ क्या होता है, उड़ता है, उस पर कुछ ना कुछ घर्षण बल कार्य करता है। इसी प्रकार जब आप लोग क्या होगा देखते होंगे कि धूप के दिन में जब खूब लू चलते रहता है तो उस समय कभी साइकिल चलाना पड़ता होगा और लू विपरीत दिशा से अगर चल रहा है तो देखते हैं ना कितना ताकत लगता है, या कभी हवा तेज चल रही है और उसके बीच से आपको साइकिल चलाना है तो उसमें बहुत ताकत आप लोगों को लगाना पड़ता है, ठीक है। इसी प्रकार जल तथा अन्य द्रव्य भी इनसे होकर गति करने वाली वस्तुओं पर घर्षण बल लगाते हैं। अब देखो, जब जल में भी कोई वस्तु क्या होती है, गति करती है, तो जो पानी है वो, वो वस्तु के ऊपर घर्षण बल लगाता है। आप लोग अगर तैरते होंगे तो कभी तैरते हुए इस चीज को अनुभव कर सकते हैं। विज्ञान में गैसों तथा द्रवों को एक ही नाम तरल दिया जाता है। जो विज्ञान है ना, विज्ञान में गैस और द्रव दोनों को एक ही नाम से जाना जाता है और वह नाम है तरल। तो इस बात को हमेशा ध्यान में रखेंगे। इसीलिए यह जो घर्षण बल है, चाहे वह गैस के द्वारा उत्पन्न हो रहा हो या फिर द्रव के द्वारा, उसको एक ही नाम से जाना जाता है, वह नाम है तरल घर्षण। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? चलो आगे देखते हैं आगे क्या बताया गया है आप लोगों को। कह सकते हैं कि तरल इनसे होकर गति करने वाली वस्तुओं पर घर्षण बल लगाते हैं ना। तरलों द्वारा लगाए गए घर्षण बल को कर्षण भी कहते हैं। इसे एक और नाम से भी जाना जाता है और वह नाम है कर्षण, ठीक है। तो यह जो कर्षण बल है, इस कर्षण को आप हमेशा याद रखेंगे क्योंकि यह बहुत महत्वपूर्ण है। आप लोगों से ऑब्जेक्टिव प्रश्न कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि तरल घर्षण को अन्य किस नाम से जाना जाता है। किसी तरल पर लगने वाले घर्षण बल उसकी तरल के सापेक्ष गति पर निर्भर करती है कि वो जो तरल के सापेक्ष जो गति कर रहा है वह गति कितनी है, कम है या ज़्यादा है। और साथ ही साथ घर्षण बल वस्तु की आकृति और वस्तु की आकृति कैसा है या फिर वस्तु का आकार कैसा है और साथ ही साथ तरल की प्रकृति कैसी है, इन तीन बातों पे निर्भर करता है। पहला हम क्या बताएं आप लोगों को, सापेक्ष गति पर पहला तो निर्भर करेगा पहला।
दूसरा किस चीज पे, वस्तु की आकृति पे निर्भर करेगा, और तीसरा तरल की प्रकृति पर निर्भर करेगा कि तरल, जैसे देखो अगर किसी चीज को तेल में गति करना हो, खास करके जो हम लोग जिस तेल में खाना पकाते हैं, रसोई घर में जो तेल उपयोग होता है, और किसी को पानी में गति करना हो तो पानी में गति करना आसान हो जाएगा, ठीक है। तेल थोड़ा गाढ़ा होता है तो उसमें गति करने के लिए ज़्यादा ताकत लगाना पड़ेगा। क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? इसी तरह से देखो अगर एक हवाई जहाज का बॉडी देखे हो ना कैसे होता है, बेलनाकार होता है, और कोई अगर मान लो ऐसे चौड़ा वाला कोई चीज़ को कहीं पे अगर हवा में गति कराना हो तो उस पर घर्षण बल ज़्यादा कार्य करने लगेगा। स्पष्ट है कि जब वस्तुएं किसी तरल में गति करती हैं तो उन्हें उन पर लगे घर्षण बल पर पार पाना होता है। होता है ना, किसी चीज़ को गति करने के लिए उसे कितना बल चाहिए, उसके घर्षण बल से ज़्यादा बल चाहिए। इस प्रक्रिया में उसकी ऊर्जा का क्या होता है, क्षय होता है। तो बल लगाने में क्या होता है, ऊर्जा का क्षय होता है। अतः घर्षण को कम से कम करने के लिए प्रयास किए जाते हैं। अतः वस्तुओं को विशिष्ट आकृतियां दी जाती हैं। इसलिए हवाई जहाज एक विशिष्ट आकृति में बनाया जाता है। आपके विचार से वैज्ञानिकों को इस विशिष्ट आकृतियों के बारे में कहाँ से संकेत प्राप्त होते हैं? अब अभी तो हवाई जहाज का आप लोग देख सकते हैं कि हवाई जहाज किस तरह से बना होता है, बेलनाकार, लेकिन आखिर वैज्ञानिकों को इसकी प्रेरणा कहाँ से मिलती है? तो वैज्ञानिकों को इसकी प्रेरणा प्रकृति से मिलती है। वास्तव में उन्हें ये संकेत प्रकृति से मिलते हैं। पंछी तथा मछलियां तरल में गति करती हैं। जो पंछी और मछली हैं वो तरल में मतलब पानी में गति करती हैं और वायु में गति करती हैं। तो उनके शरीर का विकास इस प्रकार हुआ होगा कि तरल में गति करते समय घर्षण पर पार पाने में उनकी ऊर्जा का क्षय यथासंभव कम हो। तो प्रकृति उनके शरीर का निर्माण इस प्रकार से की है कि उनको तरल में गति करने में कम से कम असुविधा हो और वो आसानी से उसमें गति कर सके। आपने इन आकृतियों के बारे में कक्षा छह में अध्ययन किया था। वायुयान की आकृति को सावधानी पूर्वक देखिए, क्या आप इसकी आकृति तथा किसी पंछी की आकृति में कोई समानता पाते हैं? यहाँ पे देखिए एक वायुयान का फिगर आपको दिख रहा होगा और यहाँ पे एक पंछी का, ये दोनों के बीच में कुछ आपको समानता दिख रहा है। बिल्कुल देख रहे होंगे इसका भी शरीर बेलनाकार बना हुआ है और जहाज भी कैसा है, बेलनाकार बना हुआ है। मेरे प्यारे बच्चों, जो नौका होता है <clears throat> नौका का डिजाइन जो होता है पूरी तरह से किसके जैसा, मछली से मैच करता है। आप लोग ध्यान दिए होंगे सभी वाहनों के डिजाइन इस प्रकार बनाए जाते हैं कि तरल घर्षण कम हो जाए। क्लियर है यहाँ तक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब थोड़ा सा हम लोग घर्षण का जो परिभाषा है एक बार उसको फिर से समझ लेते हैं, क्योंकि यह पूरा चैप्टर घर्षण पे था लेकिन परिभाषा कहीं भी अच्छे से लिखा नहीं गया है। तो इस परिभाषा को आप लोग क्या करेंगे, लिख लेंगे मेरे प्यारे बच्चों अपने कॉपी पे। घर्षण एक बल है जो दो तलों के बीच सापेक्षिक स्पर्शी गति का विरोध करते हैं। पहले ही हम आप लोगों को समझा दिए हैं कि जो दो तल होते हैं, मान लो कि कोई भी दो तल यहाँ पे दिया गया है। एक तल यह हो गया और दूसरा तल क्या हो गया, मैं दूसरा तल दूसरे कलर में ले लेता हूं, और दूसरा तल क्या है, इस तरह से है। तो जो जो दो तल हैं इनके सापक सापेक्षिक स्पर्शी गति है। मान लीजिए ये दोनों क्या कर रहे हैं, गतिशील हैं, तो जो घर्षण बल होगा इन दोनों तलों के बीच में क्या करेगा, दोनों तलों के बीच में उनके गति का विरोध करेगा। तो यही बात यहाँ पे आप लोगों को समझाया गया है, इसको आपको अच्छे से याद रखना है। आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और सपोर्ट करेंगे ताकि आपके लिए नया नया वीडियो में लेकर के आ सकूँ। Thank you very much students.